हाय एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हमारी NIOS summary की नेक्स्ट क्लास है जिसमें हम लोग दो यूनिट पढ़ेंगे, unit seven and unit eight, ठीक है। और टू द पॉइंट नोट्स है मेरे, आसानी से आपको समझ आएंगे। लेकिन उससे पहले जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बता देती हूँ, वीडियो देख लिया करें, देन आप नोट्स पढ़ा करें। टेलीग्राम चैनल पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और एक और बात, आप अगर खुद से भी पढ़ रहे हैं बुक को NIOS की, तो ध्यान रखिएगा हिंदी वाली जो NIOS की बुक है उसमें काफ़ी मिस्टेक्स हैं, तो आप इंग्लिश वाली से एक बार एक दो जो डेटा होते हैं उनको मैच कर लिया करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और काफ़ी मेहनत करती हूँ, तो अगर आप शेयर कर देंगे जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उन तक, तो काफ़ी मुझे अच्छा लगेगा। एंड ये जो नोट्स हैं ये डी टी प्लस बी के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है, यहाँ से क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, यहाँ इसमें तो देखे ही गए हैं। उसके अलावा जो नॉर्मल टीचिंग एग्जाम्स होते हैं, जैसे Bihar Supertet की भी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी आपके लिए यूज़फुल रहेगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा आप लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का नाम है management of multi grade and multi level situation. Multi grade situation क्या होती है, मल्टी लेवल सिचुएशन क्या होती है। तो सबसे पहले मल्टी ग्रेड सिचुएशन जानते हैं, यानी कि बहुकक्षा स्थिति। ए टीचर क्या करता है, दो तीन क्लासेस को एक ही कमरे में पढ़ाना, एक ही रूम में दो तीन क्लासेस को पढ़ाना ही कहलाता है बहुकक्षा स्थिति। जैसे हम, मुझे याद है मेरे बचपन में हम लोगों की फोर्थ और फिफ्थ की क्लास एक साथ रहती थी और फर्स्ट सेकंड थर्ड की एक साथ रहती थी, ऐसे करके। तो इस सिचुएशन को बोलते हैं मल्टी ग्रेड सिचुएशन। अब मल्टी ग्रेड टीचिंग क्या होगा, जब ऐसे एक ही क्लास में कई, एक ही रूम में कई क्लासेस के बच्चे होते हैं, तो उनको पढ़ाने के लिए जो मेथड का यूज़ किया जाएगा, दो जो टेक्निक्स का यूज़ किया जाएगा, उस उस सिचुएशन को बोलेंगे बहुकक्षा शिक्षण, मतलब उसको पढ़ाना ही कहलाएगा मल्टी ग्रेड टीचिंग, ठीक है। अब ये सिचुएशन आती कैसे है, जो मल्टी ग्रेड वाली सिचुएशन है वो क्यों आती है? पॉइंट है enrolment based teacher recruitment policy, मतलब कि आ, कितना नामांकन हुआ है उसके हिसाब से इस, जो टीचर है उनको उनकी भर्ती करना। तो जैसे जनरली क्या है, यहाँ जो पॉइंट लिखे हुए हैं उनको ढंग से समझ लीजिएगा कि जो स्टेट नॉर्म्स होते हैं, अधिकतर राज्यों में ये देखा गया था कि चालीस बच्चों पे एक टीचर होना चाहिए। अब मान लीजिए किसी स्कूल में बच्चे ही कम हैं, ठीक है, क्लास फर्स्ट में चालीस बच्चे हैं ही नहीं, मान लीजिए तीस ही बच्चे हैं, और क्लास सेकेंड में कुछ पंद्रह पंद्रह बच्चे हैं, तो क्या होगा कि इन दोनों के कॉम्बिनेशन से टोटल बना फोर्टी फाइव, और फोर्टी के करीब कितना होना चाहिए, फोर्टी पे वन होना चाहिए, एक टीचर लगेगा, इसीलिए दोनों को मर्ज कर दिया जाता है, ठीक है। एक सिचुएशन ये आती है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब आया था, कौन सी एन ई पी में आया था, कमेंट कर दीजिएगा जल्दी से, क्योंकि इससे पहले जो आपने वीडियोस मैंने बताई हैं उनमें ये चीज़ बताया था कि कौन सी एन ई पी में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड को इंट्रोड्यूस किया गया। तो इसमें ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में दो टीचर एटलीस्ट होने ही चाहिए, ठीक है। तो एक पूरे विद्यालय में दो टीचर होने ही चाहिए। अब आता है आरटी, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि प्राइमरी के लिए थर्टी पे वन का रेशियो है, और अपर प्राइमरी के लिए थर्टी फाइव पे वन का है। तो अब ये फोर्टी इस टू वन क्या था? फोर्टी इस टू वन था। इन्होंने एक जनरली एक बात कही थी कि राज्यों में देखा गया है कि चालीस पे एक एक टीचर रहता है, लेकिन जब से आरटी आया तो अब आरटी के अनुसार जो रिक्रूटमेंट है वो होने लगी। तो प्राइमरी में क्या होता है, तीस बच्चों पे एक टीचर एंड अपर प्राइमरी में पैंतीस पर एक टीचर। अब यहाँ मैंने साइड में लिखा है refer to RTE video. Description में आपको आरटी की एक वीडियो मिलेगी, उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि मैक्सिमम चैप्टर में आरटी का वो वर्णन दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ मैंने उसको डिटेल में इसलिए नहीं लिखा क्योंकि वहाँ पे आपको एकदम ढंग से छोटी वीडियो है, कुछ पंद्रह बीस मिनट की होगी, और उसमें ढंग से दे रखा है कि तीस पे तो एक, तीस पे तो एक है ही है, लेकिन अगर साठ हो गए तो कितने चाहिए, तो साठ हो गए, साठ पे दो चाहिए होते हैं टीचर, और सिक्सटी वन से नाइन्टी पे तीन चाहिए होते हैं, ठीक, ninety one to one twenty पे फोर चाहिए होते हैं, टू हंड्रेड पे फाइव चाहिए होते हैं, लेकिन वन फिफ्टी पे जा करके कुछ डेटा चेंज होता है तो सब आपको वहाँ मिल जाएगा। यहाँ इसीलिए मैंने डिटेल में नहीं समझाया। और ये फोर्टी टू वन स्टेट को लेकर के ही था कि फोर्टी टू वन तो दो पे कितना हो जाएगा, दो टीचर अस्सी पे हो जाएंगे और तीन टीचर एक सौ बीस पे हो जाएंगे। तो ये स्टेट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है, लेकिन आर टी वाला डेटा आपको याद रखना है तो उसको याद रखिएगा। और दूसरी क्या क्या रीज़न होता है कि मल्टी ग्रेड सिचुएशन बनने का, तो एक हो जाता है क्लासरूम की कमी। अब क्लास मतलब रूम ही नहीं है, बच्चों को बैठाएंगे कहाँ, तो फिर एक ही रूम में बैठा देते हैं। दूर दराज विद्यालयों में शिक्षकों की काम करने की अनिच्छा, अनिच्छा मतलब उनकी इच्छा ही नहीं होती स्कूल जाने की, और फिर स्कूल वो जाते नहीं है, फिर स्कूल में जल्दी छुट्टी ले करके आ जाते हैं, जिसकी वजह से टीचर की कमी होने की वजह से क्या हो जाएगा, एक ही रूम में सारे बच्चों को पढ़ा दिया जाता है। अब शिक्षक की एब्सेंस, वही वो छुट्टी पे रहते हैं। स्पेशल इंटरवेंशन प्रोग्राम, इसका मतलब समझिएगा, मतलब विशेष हस्तक्षेप प्रोग्राम। अब आ, किसी स्कूल में या फिर आपको पता होगा ब्रिज कोर्स वगैरह जो मैंने पहले वाली वीडियोस में बताया है, special education for girls child, ऐसा कुछ कोर्स होता है जिसमें आ, जिसमें बच्चे ने पहले स्कूल छोड़ दिया था लेकिन अब फिर से उसको ज्वाइन कराना है। तो जब फिर से उसको ज्वाइन कराएंगे तो ऐसी सिचुएशन में भी क्या होता है कि मल्टी ग्रेड सिचुएशन आ जाती है कि डिफरेंट डिफरेंट क्लास के बच्चे एक ही क्लास में बैठाए जाते हैं उनके लिए, क्योंकि ब्रिज कोर्स जो बच्चे छोड़ चुके हैं उनको हम फिर से लाएंगे तो उनको एक स्पेशल कुछ स्पेशल क्लासेस देनी पड़ेंगी, इसीलिए यहाँ पे भी मल्टी ग्रेड सिचुएशन आ जाता है। एंड लास्ट है शिक्षकों की नियुक्ति में देरी, उनका जो अपॉइंटमेंट है वही देर से होता है, जैसे कि हम लोगों का हो रहा है, है ना। तो अब देखते हैं समस्या के बारे में। अभी इसमें मल्टी ग्रेड सिचुएशन में आ, समस्या क्या है, फिर एक ही रूम में पढ़ा तो दिया जाता है लेकिन समस्या ये होती है, आपको सोचिए जैसे मुझे जहाँ तक अपने बचपन के याद है कि बहुत डिस्टर्बेंस होती थी, टीचर व्यक्तिगत रूप से ध्यान नहीं दे पाता है बच्चे पे। अब जैसे मान लीजिए फोर्थ क्लास के सारे बच्चे होते तो सबको पर्टिकुलर ध्यान देता, लेकिन अब फोर्थ भी है फिफ्थ भी है तो इसमें थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो जाता है। कुछ चीज़ों में सही भी रहता है लेकिन कुछ चीज़ों में गड़बड़ हो जाता है। अध्यापकों के वर्कलोड को बढ़ा देते हैं, व्यक्तिगत ध्यान नहीं हो पाता, टाइम से सिलेबस भी कंप्लीट नहीं हो पाता। एमजीएस में एक क्लास की एक्टिविटी दूसरे क्लास की एक्टिविटी को प्रभावित करती है, बाधित करती है। मतलब ऐसा भी हो सकता है कि दूसरा वाला अफेक्टेड हो, मतलब उसको ठीक ठीक अच्छा लग रहा हो मतलब सुन करके, लेकिन सेम टाइम पे वो बाधित भी, बाधा भी पहुंचाता है कि जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल उन्होंने शायद दे रखा था ईवीएस को लेकर के कि ई वी एस जो होती है वो थर्ड टू फिफ्थ आती है और वन टू फर्स्ट और सेकेंड में ई वी एस नहीं है, तो उनको ये कुछ लगेगा कि हाँ कुछ डिफरेंट है या जो सब्जेक्ट है उसको लेकर के वो कहीं ना कहीं एक बाधा क्रिएट कर सकता है, ठीक है। अब हम जानेंगे कि मल्टी ग्रेड टीचिंग के लिए कि मैनेजमेंट के लिए कौन सी स्ट्रेटजीज़ को अपनाना चाहिए। तो चार स्ट्रेटजी, जो चार पॉइंट हैं, चार मेन पॉइंट को याद रखिएगा। पहला है आ, क्लास का ऑर्गेनाइजेशन, कि क्लास को कैसे ऑर्गेनाइज करना है। तो क्लास में क्या होना चाहिए, ब्लैक बोर्ड लगा होना चाहिए, टीचर की जो मेज है और टेबल है वो होनी चाहिए, उचित व्यवस्था होनी चाहिए बच्चों के बैठने की, एक कॉर्नर होना चाहिए टी एल एम का ना। तो इस तरीके से जो बेसिक चीज़ें हैं वो आप जनरली ऑप्शन देखेंगे तो कर ले जाएंगे। अब यहाँ पर सीटिंग अरेंजमेंट अलग अलग तरीके का हो सकता है। फॉर एग्जांपल एक टीचर यहाँ बैठा हुआ है तो क्लास फर्स्ट के इधर वाले बैठे हुए बच्चे, क्लास सेकंड ऐसे बैठे हुए हैं, क्लास थर्ड ऐसे बैठे हुए हैं, ये एक अरेंजमेंट हो सकता है। एक अरेंजमेंट ऐसे हो सकता है कि मान लीजिए एक रूम है, यहाँ पे टीचर बैठा हुआ है, इधर की ओर क्लास फर्स्ट बैठा हुआ है, इधर की ओर क्लास सेकंड बैठा हुआ है और इधर ब्लैक बोर्ड रखा हुआ है, तो टीचर क्या करेगा, दोनों तरफ मैनेज कर लेगा आसानी से। ऐसे कई सारे अरेंजमेंट हैं जो बुक में अगर जनरली आप देखोगे तो कई सारे अरेंजमेंट मिलेंगे, लेकिन जनरल एक आइडिया होना चाहिए कि क्लास का ऑर्गेनाइजेशन आप कैसे करोगे कि एक टी एल एम कॉर्नर होना है और उचित व्यवस्था होनी है, इस तरीके से। अब नेक्स्ट आता है कि आप विद्यार्थियों के समूह बनाना, क्लास अरेंज कर, और क्लास में एक और बात, क्लास में और क्या व्यवस्था होनी चाहिए कि अच्छा सा मतलब वो हवा एनवायरनमेंट अच्छा हो कि मतलब वो सेफ फील करें, इस तरीके से ये सारी सुविधा होनी चाहिए। अब आता है विद्यार्थियों के समूह बनाना। विद्यार्थियों के समूह कैसे होंगे अगेन कि क्लास में या तो दो तरीके से समूह बना सकते हैं, एक तो क्लास वाइज या तो योग्यता वाइज। मतलब क्लास वाइज का मतलब है क्लास फर्स्ट का, जैसे अभी मैंने बताया था क्लास फर्स्ट का इधर बैठा दिया, क्लास सेकंड इधर बैठा दिया, तो ये क्लास वाइज हो गए। अब योग्यता वाइज का मतलब होता है मतलब एबिलिटी के अकॉर्डिंग कि अगर कोई बच्चा एवरेज है, अबव एवरेज है या बिलो एवरेज है, तो उसके अकॉर्डिंग इनका ग्रुप बना बना देना है कि एक इसमें एवरेज वाला है, इसमें बिलो एवरेज है, इसमें अबव एवरेज है, इस तरीके से। अब आता है अधिगम सामग्री का प्रावधान, कि अधिगम सामग्री का प्रावधान का मतलब है कि हम टी एल एम की उचित व्यवस्था करेंगे। अब टी एल एम को एक डिटेल में इससे पहले वाली वीडियोस में बताया था, टीचिंग लर्निंग मटेरियल यानी कि शिक्षा अधिगम सामग्री, कि उन पढ़ाने से पहले हमको उनके अकॉर्डिंग कौन सा टी एल एम यूज़ करना है वो सब तैयार कर लेना चाहिए। अधिगम स्थिति की योजना बनाना, यहाँ पे लेसन प्लान की बात हो रही है कि आपको क्या करना है, पढ़ाने से पहले अपना लेसन प्लान क्रिएट कर लेना है, daily lesson plan and as well as monthly and weekly जो lesson plan होते हैं उनको भी इसमें हम बनाएंगे, तब उसके अकॉर्डिंग फिर हम पढ़ाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक वर्ड दिख रहा होगा एडजेसेंट क्लासेस। अब ये चीज़ खास तौर पे कही गई थी कि मल्टी ग्रेड टीचिंग के लिए अगर आप एक क्लास में कई, एक रूम में कई क्लास के बच्चों को बैठा रहे हैं तो कोशिश की जाए कि वो जो क्लासेस हैं वो एडजेसेंट हो, मतलब one two three, class first, class second, class third हो सकती है, फोर फाइव सिक्स ऐसे हो सकता है ना। तो इस तरीके से मतलब वो सीक्वेंस में क्लासेस होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि एक, एक ग्रुप बैठा है क्लास फर्स्ट का, एक ग्रुप आगे क्लास थर्ड का, तो ये नहीं होना चाहिए। एडजेसेंट क्लासेस को एक रूम में रखना चाहिए।
अच्छा, एक बात और कि ग्रुप में हमने पहले वाली वीडियोस में homogeneous grouping and heterogeneous grouping पढ़ा था। तो यहाँ पे भी वही बात कही गई थी कि हम जो ग्रुप बनाएंगे या तो वो हो, जो योग्यता के आधार पे बनाएंगे ना, यो एबिलिटी के अकॉर्डिंग, वो होमोजीनियस भी हो सकते हैं, हेट्रोजीनियस भी हो सकते हैं। होमोजीनियस का मतलब कि ऐसा हो सकता है कि सारे एवरेज बच्चे एक एक ग्रुप बना दिया गया, बिलो एवरेज का एक ग्रुप बना दिया गया। लेकिन इसमें कमी क्या होती है, होमोजीनियस में कमी ये होती है कि जो जैसे मान लीजिए ये एवरेज बच्चा था और ये एवरेज बच्चों का ग्रुप था, ये बिलो एवरेज का था, तो इससे उन्हें अलगाव महसूस होता है, उनको ये चीज़ आभास हो जाता है कि जो बिलो एवरेज वाले हैं कि हम हाँ हम कमज़ोर हैं, तो वो एक कमी रहती है होमोजीनियस में। और हेट्रोजीनियस में क्या होता है, हेट्रोजीनियस में मिक्स कर दिया जाता है, इसमें एवरेज भी है, बिलो एवरेज भी है, अबव एवरेज भी है, इस वाले ग्रुप में भी है। लेकिन अब इसमें ये अच्छा तो है हेट्रोजीनियस, लेकिन इसमें गलती ये होती है कि जो अबव एवरेज है, औसत से अच्छा वाला है, वो तो जल्दी सीख लेगा, उसकी सीखने की गति तेज होती है, तो वो कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न करेगा दूसरे लोगों के अधिगम में। इसीलिए ये हेट्रोजीनियस में कुछ ना कुछ कमी है, मतलब कुछ अच्छाई है तो कुछ कमियां भी हैं। तो ये ग्रुपिंग में ही मैं बता रही थी। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है बहुस्तरीय स्थिति, मतलब मल्टी लेवल सिचुएशन। एक क्लास में विभिन्न योग्यता स्तर के बच्चे होते हैं, ठीक है, होते ही हैं ऑब्वियसली, सब एक गति से नहीं सीखते हैं, सबकी अधिगम की जो प्रक्रिया होती है, सीखने की की स्पीड होती है वो अलग-अलग होती है। तो कोई उच्च है, हाई लेवल का है, कोई एवरेज है, कोई निम्न लो, लो लेवल का है। तो विद्यार्थियों का होना ही, मतलब एक ही क्लासरूम में अलग-अलग लेवल के विद्यार्थियों का होना ही क्या कहलाता है, मल्टी लेवल सिचुएशन कहलाता है। अब मल्टी लेवल सिचुएशन क्या होती है, योग्यता, दक्षता, रुचि के आधार पर भी विद्यार्थियों का होना, मतलब उनकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं, या उनकी रुचि डिफरेंट डिफरेंट हो, इंटरेस्ट डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, उनकी कॉम्पिटेंसीज डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं। अब ये जो एम एल एस है, मतलब मल्टी लेवल सिचुएशन, ये केवल मल्टी ग्रेड जो सिचुएशन होती है, बहुकक्षा जिसको बोलते हैं, मल्टी ग्रेड सिचुएशन, जिसमें दो तीन दो तीन क्लास के बच्चे आ, एक ही रूम में रहते हैं, उनमें तो होती होती है, लेकिन जो सिंगल क्लास वाला रूम होता है उसमें भी होती है। जैसे नॉर्मली अगर एक क्लास में केवल फिफ्थ के बच्चे बैठे हुए हैं, तो इसमें भी तो आपको देखने को मिलेगा ना कि कुछ बच्चे बच्चों का लेवल बहुत अच्छा है, कुछ बच्चों का लेवल कम है ना। तो ये एक कक्षा वाले में भी होता है, सिंगल क्लास वाले में भी होता है, और मल्टी ग्रेड वाले में भी, मल्टी क्लास वाले में भी ये सिचुएशन देखने को मिलती है। कौन सी? मल्टी लेवल सिचुएशन, ठीक है, अलग अलग लेवल वाली सिचुएशन। अब इसके कारण क्या होते हैं? इसके कारण होते हैं शिक्षकों और क्लासरूम की कमी। यहाँ पे भी सेम कारण कि शिक्षकों की कमी है तो शिक्षक मतलब उनको व्यक्तिगत रूप से ध्यान नहीं दे पा रहे या क्लासरूम की कमी हो, होती है, तभी भी सिचुएशन पैदा हो जाती है। अब इसमें कमियाँ क्या होती हैं? इसकी कमियाँ हैं कि अधिगम प्रभावित होता है, समान टेक्स्ट बुक को केंद्र मानकर यूज़ करने से सबको लाभ नहीं मिलता है। अब यहाँ एक लाइन बताई गई थी कि जो टीचर होते होते हैं ना, वो जनरली स्कूल में टेक्स्ट बुक को ही सेंटर मानते हैं पढ़ाई का। मतलब इतना टी एल एम वगैरह का तो अब क्रेज़ बहुत बढ़ा है, लेकिन अभी भी अगर पारंपरिक हम लोग देखें तौर पे तो टेक्स्ट बुक को बहुत महत्व दिया जाता है, जिससे सबको लाभ नहीं मिल पाता है, क्योंकि सबकी अपनी अपनी गति है सीखने की, शिक्षक पर वर्कलोड रहता है।
इसके लिए क्या स्ट्रेटजी आप यूज़ करेंगे? ऐसी सिचुएशन आ गई जब मल्टी लेवल सिचुएशन है तो हम क्या यूज़ करेंगे? विषम समूह बनाएंगे, मतलब मेकिंग हेट्रोजीनियस ग्रुप बनाएंगे। वही अलग अलग लेवल का एक एक ग्रुप ये बना दिया। ग्रुप ग्रुपिंग के बारे में हमने पहले पढ़ा था, तीन से छोटा ग्रुप बनाना है हमको, तीन से पाँच बच्चों का, चार से छः बच्चों का, ऐसे करके। तीन से पाँच दिख रहा है तो वो टिक करिएगा, चार से छः दिख रहा है तो वो टिक करिएगा, दोनों ही सही माने जाएंगे, क्योंकि एक भी एक यूनिट में फोर टू सिक्स आंसर दे रखा था और एक में थ्री टू फाइव दे रखा था। अब यहाँ पे जो विषम समूह है वो हमने बना दिया, लेकिन टीचिंग और इवैल्यूएशन के बाद होमोजीनियस बना दीजिएगा। तो ये लाइन स्पेशल दे रखी थी कि हेट्रोजीनियस तब तक जब तक हम कुछ सिखा रहे होंगे तो या इवेल्युएट कर रहे होंगे तब तक हेट्रोजीनियस, लेकिन उसके बाद क्या हमको फिर से होमोजीनियस ग्रुप बना देने हैं। सामूहिक तथा व्यक्तिगत, होमोजीनियस को समांगी बोलते हैं, उसको मिश्रित बोलते हैं, ठीक है, हेट्रोजीनियस को। सामूहिक तथा व्यक्तिगत अधिगम द्वारा अधिगम दक्षताओं में पारंगतता हासिल करना। अब ये कैसे, ये कहा जा रहा है, ये स्ट्रेटजी हम पढ़ रहे थे ना मल्टी लेवल सिचुएशन में, तो इसमें कह रहे हैं कि जो आप ग्रुप ग्रुप टीचिंग करवा करके या इंडिविजुअल टीचिंग करा करके, ठीक है, किसमें मास्टरी पाना, उन जो लर्निंग कॉम्पिटेंसीज है, कॉम्पिटेंसी क्या होती है वो पहले वाली वीडियोस मैंने डिटेल में बताई है कि आप मास्टरी पालो किसी टॉपिक में। स्किल, स्किल का मतलब होता है सीखना, मतलब उसने आपके पास वो स्किल ले लेंगे, उसमें मास्टरी पा लेना कहलाता है कॉम्पिटेंसी। तो हर एक सब्जेक्ट की, हर एक सब्जेक्ट से कुछ ना कुछ कॉम्पिटेंसीज होती हैं, तो उनको हासिल कर लेने से भी हो जाता है। अब इससे रिलेटेड एक रिवर संस्था है, Rishi Valley Institute of Education Resource, कहाँ की संस्था है? आंध्र प्रदेश की है। 1993 में इन्होंने एक इनोवेटिव स्टडी किया था, किस बारे में, कि कैसे आप सामूहिक या व्यक्तिगत अधिगम द्वारा कॉम्पिटेंसीज में मास्टरी पा सकते हो, ठीक है। इसी को ही ऋषि वैली अप्रोच बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ऋषि वैली अप्रोच। तो हम जानते हैं ऋषि वैली अप्रोच है क्या। ये जो पॉइंट लिखे हुए ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। इसमें कहा गया कि सबसे पहले आप क्या करोगे, जो भी कॉम्पिटेंसी आपको हासिल करनी है, मतलब बच्चों के द्वारा, उन उस उस विषय में जितनी भी दक्षताएं हैं उनकी पहले आप सूची तैयार कर लीजिए, उसको एक क्रम में लगाना है, ठीक है। फिर उसको अरेंज कर दीजिए क्रम में कि पहले हम ये, जैसे ऑब्वियसली हम अगर हम सिखाएंगे तो पहले प्लस सिखाएंगे ना, फिर माइनस सिखाएंगे, फिर मतलब ये साइमल्टेनियसली भी हो सकता है, plus and then minus and then multiply सिखाते हैं और फिर डिवाइड सिखाते हैं। तो इस तरीके से आप उनको अरेंज कर लें जो भी आप कॉम्पिटेंसीज को जिसकी आपने सूची बनाई है। फिर आप क्या करोगे, यहाँ पे आपको एक वर्ड दिख रहा होगा लर्निंग कॉन्टिन्यूम। इसका मतलब होता है कि आ, हर एक जो कॉम्पिटेंसी है, हर एक जो दक्षता है वो एक माइल स्टोन की तरह होगी, ठीक है। उसको एक विशेष क्रम में जो व्यवस्थित कर देना और मतलब कॉन्टिन्यूअस बना देना कि इसके बाद अगर आपने ये पार किया, ये पाया, ये उपलब्धि पाई, देन आप ये पाओगे। तो एक सीक्वेंस में चलता है और ये इसी को बोलते हैं लर्निंग कॉन्टिन्यूम। और लर्निंग लैडर क्या होती है, जब आप एक दक्षता अर्जित कर लोगे तो अब अगले के लिए प्रयास किया जाएगा, अगले के लिए योजना बनाई जाएगी।
तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सब्जेक्ट से सीट, तो इसका मतलब है कि जो लर्निंग कॉन्टिन्यू, मतलब अगर हमने पहले ये कॉम्पिटेंसी रखी थी देन हम ये कॉम्पिटेंसी रख रहे हैं, तो उससे रिलेटेड सीट तैयार करना, ठीक है। तो ये आपके स्टेप्स हैं कि पहले आप सूची बनाओगे, देन अरेंज करोगे, फिर एक अगर कॉम्पिटेंसी प्राप्त कर ली देन आप दूसरे पाने की कोशिश करोगे। ये कुछ लेडर वगैरह तो बता ही दिया था मैंने। अब यहाँ पे कुछ आपको डिफरेंस दिख रहा होगा एक कक्षा और बहुकक्षा में, तो इसको मैंने एज इट इज़ ऐड कर लिया है, एक बार रफली आप समझ लीजिए और इसमें कुछ याद करने वाला नहीं है। एक कक्षा में क्या होता है कि एक कक्षा के लिए एक ही शिक्षक होता है, मतलब एक क्लास के लिए, क्लास फर्स्ट के लिए या क्लास सेकंड चल रही है तो क्लास सेकंड के लिए एक ही टीचर है। यहाँ पे बहुत सी क्लासेस के लिए एक टीचर होता है, टीचर की कमी होती है या क्लासरूम की कमी होती है। प्रत्येक कक्षा हेतु एक कक्षा कक्ष होता है, एक रूम में हो जाता है। एक से अधिक कक्षाओं के लिए एक रूम होता है, मतलब सेकेंड थर्ड फोर्थ सबको एक ही रूम में बैठा दिया। बच्चों के बीच सहयोग और अंतर्क्रिया कम होता है, क्योंकि एक ही क्लास के बच्चे हैं तो ज़्यादा इंट्रैक्शन उतना नहीं हो पाता, उतना कोऑपरेट नहीं हो पाता, लेकिन यहाँ पे अधिक होता है। बच्चों के अनुभव की भिन्न एक समूह के भीतर तक ही सीमित रह जाती है, मतलब जो आ, उनका एक्सपीरियंस है, उनका एक्सपीरियंस में जो डाइवर्सिटी है वो एक ही समूह तक सीमित रह जाता है, एक तरीके से सीमित एक्सपीरियंस का आदान प्रदान होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, असीमित होता है, क्योंकि अलग अलग क्लास के बच्चे होंगे। बच्चों की भावना होती है कि शिक्षक किसी भी समय उनकी सहायता करेगा। अब यहाँ पे क्योंकि एक ही क्लास के बच्चे हैं तो व्यक्तिगत रूप से ध्यान दिया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कुछ अ, अगर लेवल के अकॉर्डिंग देखें तो कुछ हाई लेवल के भी होंगे, सेकंड थर्ड फोर्थ हैं, तो फिर व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना पॉसिबल नहीं हो पाता। अधिकांश अधिकांशतः स्थिति औपचारिक रहती है। जो एक कक्षा वाली है, वन क्लास सिंगल क्लास वाले में, उसमें फॉर्मल रहता है, लेकिन इसमें इनफॉर्मल हो जाता है। कक्षा स्थिति शिक्षक प्रधान ही रहती है, यहाँ पे टीचर सेंट्रिक ही रहती है, और जबकि यहाँ पे क्या हो जाती है, यहाँ पे विद्यार्थियों द्वारा पूरा होता है। जो क्लास का मैनेजमेंट है वो कौन पूरा करता है, विद्यार्थियों द्वारा ज़्यादा माना जाता है। क्लास में तीन स्तर होते हैं, औसत से ऊपर औसत, औसत से नीचे, मतलब average, above average and below average. यहाँ पर औसत से ऊपर औसत और औसत के नीचे के कोई स्तर नहीं होते हैं। यहाँ तक कि अलग-अलग कक्षा की भावना भी इसमें नहीं होती है, मतलब ये ओवरऑल एक क्लास मान ली जाती है। तो इस तरीके से आप कह सकते हो। यहाँ पे उच्च आयु वर्ग और कक्षा के बच्चों तथा निम्न आयु वर्ग कक्षा के बच्चों के बीच में मित्रता के अवसर नहीं होते हैं। ऑब्वियसली जैसे अगर कोई सेकंड क्लास में है तो वो थर्ड क्लास वालों से जल्दी जनरली ये फ्रेंडशिप नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक ही क्लास में सेकंड और थर्ड बैठे हुए हैं तो फ्रेंडशिप हो जाती है। जैसे हम लोग को याद है कि हम लोग फोर्थ में थे तो हम लोग फिफ्थ की जो दीदी होती थी उनसे हम लोग फ्रेंडशिप कर लेते थे। तो इस तरीके से देखने को मिलता है बहुकक्षा वाले में। स्तर के अनुसार समूहन पर अधिक बल होता है, मतलब आ, उनके लेवल के अकॉर्डिंग ग्रुप पे होमोजीनियस ग्रुप की बात की जा रही है यहाँ पे। यहाँ पे सामाजिक ग्रुप समूहन की बात की जा रही है, सोशल ग्रुपिंग की बात की जा रही है।
शिक्षक कक्षा में हर समय उपस्थित रहने के लिए प्रतिबद्ध पाया जाता है। एक ही क्लास पे ध्यान देना है तो फिर वो हर समय उपस्थित रहेगा। यहाँ पे क्या होता है, स्व अधिगम पे अधिक जोर दिया जाता है क्योंकि हर एक इंडिविजुअल पे ध्यान नहीं दिया जा सकता। यहाँ पे आपकी सेवन यूनिट कंप्लीट होती है। अब हम पढ़ेंगे यूनिट एट। तो यूनिट एट है हमारी प्लानिंग लर्निंग एक्टिविटीज़, यानी कि अधिगम क्रियाओं का नियोजन। यहाँ पे हम लोग लेसन प्लान क्या होता है और unit plan क्या होता है ये सब जानेंगे। और यहाँ से आपको पता होगा कि क्वेश्चन आते हैं, लेसन प्लान से तो केवीएस में पूछा ही गया था, तो यहाँ से एकदम बेसिक ये टॉपिक्स हैं, इनको हम खत्म करते हैं। पहले हम जानते हैं कि क्या होता है curricular activities and co curricular activities. जैसे कि हम लोग को पता है कि हम लोगों के टाइम में क्या होता था, मतलब बचपन में को करिकुलर एक्टिविटीज़ पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता था। कहते हैं ना खेलोगे कूदोगे वो ख़राब हो जाओगे या पढ़ाई में आ, पीछे हो जाओगे। अब कि अब ऐसा नहीं है, अब पूरा करिकुलर एक्टिविटीज़ के अलावा भी को करिकुलर एक्टिविटीज़ पे ध्यान दिया जाता है। तो हम दोनों को एक एक करके जानते हैं। पाठ्य क्रिया क्या होती है जिसमें विषय का शिक्षण हो जाए, like science, S S T, maths, English, Hindi, इनका इनका टीचिंग करवाया जाता है और समय समय पर परीक्षा का संचालन होता है, टाइमली टेस्ट लिए जाते हैं, इवैल्यूएट किया जाता है, स्टूडेंट का जो प्रोग्रेस कार्ड है वो तैयार किया जाता है। ये पाठ्यक्रम पर मतलब करिकुलम बेस्ड होता है, जो करिकुलम आया है उसी के अकॉर्डिंग, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग कराया जाएगा। औपचारिक फॉर्मल होता है और टाइम टेबल के आधार पर होता है, समय सारणी के आधार पर इनका पूरा एक्टिविटी होगा कि मंथली या ईयरली बन जाती है, उसके अकॉर्डिंग किया जाता है। को करिकुलर एक्टिविटीज़ क्या होती है, इसमें खेल कूद, संगीत, भ्रमण, नृत्य, पेंटिंग वगैरह सब आ जाएगा, जो जिससे आपकी कोई ना कोई स्किल आप आ, मतलब जनरेट किया जा सके बच्चों में, उनको ये चीज़ दी जा सके। तो सभी स्टूडेंट के लिए अनिवार्य नहीं है। अब बच्चों के इंटरेस्ट पे, क्योंकि ये डिपेंड करता है बच्चों के इंटरेस्ट पे, उनकी एबिलिटी पे, कितना मतलब वो सक्षम है करने में कि नहीं, चुनाव के आधार पे वो जिसमें भी चाहे उसमें भाग ले सकते हैं। तो ये सबके लिए नहीं होता, वो अपनी अपनी इच्छा से उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसकी इनकी परीक्षा नहीं होती को करिकुलर एक्टिविटीज़ की, और सब्जेक्ट बाहर इन, इनका संगठन होता है। अभी ये मैंने सब्जेक्ट से बाहर होना चाहिए था कि सब्जेक्ट से बाहर इनका संगठन बनता है, मतलब ये जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती है इनका सब्जेक्ट से ज़्यादा लेना देना नहीं रहता है। और ये इनफॉर्मल होती है, इसका मतलब ये समय सारणी के आधार पे भी नहीं चलेंगी, यहाँ पे ये टाइम टेबल के अकॉर्डिंग नहीं चलती हैं कि हमने ऐसा नहीं है कि हमने पूरा सत्र का एक डेटा बना लिया कि हमको ये ये करिकुलर एक्टिविटीज़ करानी है। ये तुरंत इमीडिएट या उस टाइम के अकॉर्डिंग जो भी उनको समझ में आता है उसके अकॉर्डिंग उनको करवाया जाता है। Planning of co curricular activities. अब को करिकुलर एक्टिविटीज़ का नियोजन कैसे होगा? सबसे पहले तो आप चूज़ ही करोगे कि एक्टिविटीज़ कौन सी करवानी है। अब इसका सिलेक्शन के लिए भी मतलब डिटेल में तो वहाँ बहुत कुछ दे रखा था, आई थिंक वो हम लोगों का अंडरस्टूड है कि कैसे आप चुनाव करोगे, बच्चों के अकॉर्डिंग होना चाहिए, उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, वो उनको मोटिवेट करने वाली होनी चाहिए, मतलब वो उनको अच्छा लगे करके एक्टिविटीज़, बोरियत नहीं हो, पुनराव पुनरावृत्ति ना हो, मतलब बार बार आप एक ही एक्टिविटी को बार बार ना दोहराएँ।
टाइमली थोड़ा थोड़ा टाइम में उसको चेंज करते रहें, ठीक है। नेक्स्ट है time and space for the activity. हमको ये भी ध्यान देना है कि जो भी आप एक्टिविटी करा रहे हो उसके लिए सही समय चल रहा हो, एंड सही समय का मतलब है वो अच्छे दिन वाले नहीं, सही समय का मतलब कि इसे इंटरवल के पहले आप कर सकते हो, इंटरवल के बाद, ऐसे करके। और ये जो प्लेस है वो भी सही होनी चाहिए कि अच्छा खासा इनफ स्पेस उनको मिलना चाहिए उस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए। मोटिवेशन मतलब उनको अच्छे खासे मोटिवे उस एक्टिविटी को करने के लिए मोटिवेटेड हो, मतलब इच्छा आ, कहते नहीं कि आ, अंदर से उनको इच्छा करे कि हाँ ये मुझे करनी चाहिए। एडवाइस एंड फीडबैक, और उस एक्टिविटी से रिलेटेड आप एडवाइस भी दे सकते हो एज ए टीचर, मतलब सुझाव दिए जाने चाहिए और फीडबैक भी दिया जाना चाहिए इमीडिएट। अब पाठों की रूपरेखा क्या होती है, मतलब स्कीम ऑफ लेसन। अब यहाँ समझिएगा, स्कीम ऑफ लेसन और सिलेबस दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। क्या है, आ, पहले मैं यहाँ पढ़ लेती हूँ, देन मैं एक्सप्लेन करती हूँ कि विशेष कक्षा के लिए एक खास विषय में पाठ क्रियाओं की योजना विस्तार में एक सप्ताह, एक माह या पूरे सत्र में वितरित कर बनाई जाती है। मतलब कि एक स्पेशल क्लास के लिए, देखिए यहाँ लिखा हुआ है subject specific and class specific. For example एक क्लास थर्ड थी, एक स्पेशल क्लास हो गई, उसमें एक स्पेशल सब्जेक्ट, फॉर एग्जांपल हमारा सब्जेक्ट हो गया साइंस। अब यहाँ से हम कुछ कॉम्पिटेंसी ले लेते हैं। कॉम्पिटेंसी का मतलब हम चाहते हैं कि बच्चों के अंदर डिमॉन्स्ट्रेशन, वो प्रदर्शन अच्छा कर सकें या ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी हो सके, वो हो गई हमारी कॉम्पिटेंसी। तो ये स्पेसिफिक रूप से इनसे रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ होंगी, ठीक है, उनका हम वीकली डेटा अरेंज करेंगे, मंथली करेंगे एंड ईयरली करेंगे। तो ओवरऑल तीन तरीके से हम उसको अरेंज करते हैं कि हम टारगेट बनाते हैं कि उसको हमें एक साल में कित-, कैसे कितना कंप्लीट कराना है, एक महीने में कितना कंप्लीट कराना है और एक हफ्ते में कितना कंप्लीट कराना है। इसी को बोलते हैं स्कीम ऑफ लेसन या, यानी कि पाठों की रूपरेखा। अब ये सिलेबस से कैसे डिफरेंट होती है, तो सिलेबस में क्या होता है, सिलेबस में हमको, अ, जो पढ़ाना है, मतलब जो सब्जेक्ट है वो उससे रिलेटेड कंटेंट रहता है और उसका आउटकम रहता है, ठीक है, उसका आउटकम रहता है, उसका, उसका मतलब आउटकम को बोलते हैं आई थिंक अधिगम उद्देश्य रहता है कि उससे क्या आप सिखाना चाह रहे हो, ये सारी चीज़ें रहती हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, सिलेबस के को करवाने के लिए जो एक्टिविटीज़ हैं वो हम इसमें लिखते हैं, किसमें, पाठों की रूपरेखा में, ठीक है। अब इसकी आवश्यकता क्या होती है, ताकि कोर्स को समय से पूरा किया जा सके, सफलतापूर्वक कंप्लीट कराया जा सके और इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज़ को प्रभावी ढंग से संचालित करने के लिए जो भी हम, अ, क्रियाएं करेंगे, जो भी हम क्रियाकलाप करवाएंगे, अनुदेशात्मक क्रियाकलाप, उनको ढंग से, अ, परफॉर्म किया जा सके, उसके लिए हम पहले से डेटा अरेंज करेंगे ना, तभी तो परफॉर्म करवा पाएंगे। तो ये चीज़ इसीलिए इसकी ज़रूरत होती है। अब टाइप्स ऑफ पाठ्य रूपरेखा कौन से होते हैं, अरे एक मिनट, तो टाइप्स ऑफ पाठ्य रूपरेखा मतलब <laughs> स्कीम ऑफ लेसन कितने प्रकार के होते हैं? दो होते हैं, या मैंने एक लिखना भूल गई हूँ। पाठों की मासिक रूपरेखा मतलब मंथली जो स्कीम बनेगी एंड ईयरली बनेगी, ठीक है, याद रखिएगा वार्षिक वाली रूपरेखा। मैं इसको अपडेट करके भी अपलोड करूँगी टेलीग्राम पे। अब हम लोग पढ़ेंगे unit plan kya hai. तो यूनिट प्लान से पहले हमको ये जानना है कि यूनिट क्या होती है। तो यूनिट जो जैसे मान लीजिए यहाँ एग्जाम्पल से समझाया गया था कि अगर हम कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं मैटर, ठीक है, मैटर मतलब पदार्थ, तो पदार्थ वो टॉपिक हुआ, उसमें सब टॉपिक क्या होगा, ठोस, द्रव, गैस। तो इनको कंबाइंडली जो एक यूनिट में रखा जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर मैटर पढ़ेंगे तो मैटर के ही जो तीन अवस्थाएँ होती हैं, ठोस, द्रव, गैस, तो वो आपस में रिलेट करती हैं, इसीलिए ये जो सब यूनिट है इनको आप यूनिट कह सकते हो, ठीक। अब यहाँ पे आता है unit plan की क्या, इसके लिए आप प्लान, unit plan की डेफिनेशन इसलिए नहीं दी क्योंकि एक यूनिट को पढ़ाने के लिए, पढ़ाने के लिए जो आप शिक्षण क्रियाओं को एक प्लानिंग करोगे ना कि हम क्या-क्या हमें करना है, पहले हम जाएंगे इंट्रोड्यूस करेंगे, कैसे करेंगे, वो मैंने आगे बताया है। तो वो उससे रिलेटेड जो प्लानिंग की जाती है उसी को ही कहा जाता है यूनिट प्लान। अब यूनिट प्लान की क्या विशेषता होती है कि यूनिट और सब यूनिट की संरचना की जाती है यदि वो सिलेबस में नहीं है तो, ठीक है। मतलब अगर यू अगर मान लीजिए कोई ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक दे दिया गया, उसमें यूनिट वाइज नहीं बटा हुआ है या सब यूनिट में नहीं बटा हुआ है, तो हम अपने अकॉर्डिंग उसको एक सब यूनिट में बांटेंगे कि ये यूनिट है उसके अंदर सब यूनिट ये ये आ रही है, ठीक है। यूनिट रिलेटेड उद्देश्य निर्धारित करना, उस यूनिट का अगर मान लीजिए हम ठोस पढ़ा रहे हैं तो उससे रिलेटेड क्या लर्निंग आउटकम है उसको निर्धारित करना कि हम हम चाहते हैं कि बच्चे उसकी संरचना के बारे में जानें कि कैसा वो स्ट्रक्चर होता है, वो कंप्रेसिबल नहीं होता है या फिर वो अपना शेप चेंज नहीं करता। तो जो भी आप लर्निंग आउटकम रख रहे हो अपने माइंड में उससे रिलेटेड हम उस यूनिट प्लान में लिखते हैं। शिक्षण adhigam vidhiयों और प्रविधियों का चुनाव, किस कौन सी मेथड और कौन सी टेक्निक्स का हम यूज़ करेंगे एक यूनिट को पढ़ाने में या सब यूनिट को पढ़ाने में, उनका हम चुनाव करते हैं उस प्लान में। एंड मेथड ऑफ असेसमेंट, और अगर हमने पढ़ा लिया है सब यूनिट या यूनिट कंप्लीट हो गई है, देन हम उसका क्या करेंगे, मूल्यांकन करेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकते हैं और फीडबैक देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे होता है हमारा यूनिट प्लान कंप्लीट। अब हम पढ़ते हैं लेसन प्लान के बारे में, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये लास्ट ही टॉपिक है हमारा। लेसन प्लान जो होता है इसको दैनिक योजना भी बोलते हैं या पाठ्य योजना या दैनिक योजना भी बोलते हैं। तो क्लास में 30-40 मिनट पढ़ाने में लेसन प्लान बनाया जाता है। जब हम भी जब हम कोई भी क्लास लेते हैं तो क्लास से पहले हम क्या बनाते हैं, अगर हम पढ़ाने जा रहे हैं तो उससे पहले हम लेसन प्लान बनाते हैं। अब लेसन प्लान के कितने स्टेजेस होते हैं, जब लेसन प्लान आप बनाते हो तो हम लोग ने अपने टाइम में बनाया होगा डी एल एड वगैरह में, डी एल एड या बी एड आप करते हो तो लेसन प्लान के तीन स्टेजेस होते हैं। पहला होता है प्री एक्टिव फेज, दूसरा होता है in interactive phase and third होता है पोस्ट एक्टिव फेज। इसको हिंदी में मैंने लिख दिया है कि शिक्षण अधिगम से पूर्व क्रिया, ठीक है, या फिर पूर्व क्रिया अवस्था बोलते हैं इसको, इसको मध्य क्रिया अवस्था बोलेंगे और इसको पाश्चात्य क्रिया अवस्था बोलेंगे। और यहाँ मैंने लिख भी दिया है डिटेल में कि शिक्षा अधिगम के दौरान क्रियाकलाप के पूर्व एंड के बाद। अब इनको हम बारी बारी से जानते हैं। तो पूर्व वाले में क्या करते हैं, लेसन प्लान मतलब ऐसे बटा होता है। तो पहले वाले में हम क्या करते हैं, लर्निंग आउटकम लिखते हैं, निर्धारित करते हैं कि हम आज जो पढ़ाएंगे वो उसमें हम बच्चों को क्या सिखाना चाह रहे हैं, वो क्या हम उनसे आउटकम निकलवाना चाह रहे हैं सिखा करके। और शिक्षण अधिगम क्रियाओं के लिखेंगे, जो भी आप एक्टिविटीज़ करोगे उनको लिखेंगे, विधियाँ लिखेंगे जो मेथड यूज़ करोगे, टीएलएम को लिखेंगे कौन सा टीएलएम उस टॉपिक को पढ़ाने के लिए आप यूज़ कर रहे हो, शिक्षण अधिगम के लिए विशेष प्रयोजन, अगर कुछ आप विशेष प्रयोजन कर रहे हो तो वो भी लिखेंगे, एक्टिविटीज़ की क्रमबद्धता और टाइम टेबल का निर्माण करना। हम ये भी डिसाइड करेंगे कि हमको पहले ये एक्टिविटी करानी है, फिर ये और फिर ये, और टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग उसको डिसाइड करेंगे कि पाँच से दस मिनट इस एक्टिविटी में, ताकि हम जो तीस चालीस मिनट मिलते हैं पढ़ाने को उसको हम प्रॉपर यूटिलाइज़ कर लें। अब आता है इंटरेक्टिव फेज। ये हमको वही प्लान में बनाना है, ये प्लान जब बनाएंगे लेसन प्लान उसमें हम ये चीज़ मेंशन करेंगे। अब आता है इंटरेक्टिव फेज। इंटरेक्टिव फेज में शिक्षण के दौरान जो क्रियाकलाप होते हैं वो आता है। तो इसके तीन चरण हैं, तीनों चरण लाइन से याद रखिएगा। सबसे पहले आता है प्रस्तावना, दूसरा आता है प्रस्तुतिकरण और तीसरा आता है मूल्यांकन। अब प्रस्तावना का मतलब है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का टाइम कितना होता है, पढ़ा, ये बात हो रही जब हम पढ़ाना शुरू कर देंगे तो उसमें हम पाँच से सात मिनट रखेंगे और इसमें हम जो भी टॉपिक इंट्रोड्यूस करेंगे वो उनके पूर्ण ज्ञान से रिलेटेड होना चाहिए, मतलब उनके जो उनके पास प्रीवियस एक्सपीरियंस है उससे रिलेटेड होना चाहिए। प्रस्तुतिकरण सेंटर पार्ट होता है, यहाँ पे तो हम पूरा पढ़ा ही रहे होंगे। और मूल्यांकन क्या होता है, लास्ट के पाँच मिनट में होता है, उस पीरियड के लास्ट के पाँच मिनट में होता है। इसमें हम उनसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो हमने पढ़ाया है, लर्निंग आउटकम को दे, आ, देखने के लिए कि उन्हें आया कि नहीं आया। अब यहाँ पे पोस्ट एक्टिव फेज़ में क्या होता है, तो पोस्ट एक्टिव फेज़ में हम उनको होमवर्क दे सकते हैं, उससे रिलेटेड लर्निंग आउटकम कितना उन्होंने लर्निंग आउटकम प्राप्त किया है इसका पता लगाएंगे, ठीक है। और पुनरावृत्ति, अगर हमको लगेगा कि उन्होंने लर्निंग आउटकम उस उस टॉपिक से रिलेटेड जो उद्देश्य है उसकी प्राप्ति नहीं हो पाई है तो हम रिवीजन भी, रिवीजन वाला काम भी इसी में होता है थर्ड फेज़ में। अब यहाँ पे अगला हम पॉइंट पढ़ेंगे, अगला जो टॉपिक है लेसन प्लान की क्या विशेषता होती है। एक लेसन प्लान के अंदर कौन से गुण होने चाहिए, तो उसका उद्देश्य आधारित होना चाहिए, मतलब उसका ऑब्जेक्टिव बेस्ड होना चाहिए कि उसका ये इस लेसन प्लान का ये उद्देश्य है, ये लर्निंग आउटकम है, ये इसलिए हम लेसन प्लान मतलब जो पढ़ाने जा रहे हो उससे रिलेटेड। अब व्यापक होना चाहिए, संक्षिप्त होना चाहिए, सरल होना चाहिए, लचीलापन फ्लेक्सिबल, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि फ्लेक्सिबल होना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि उसमें बदलाव ना किया जा सके, समय अनुसार बदलाव भी किया जा सके और लागू करने योग्य, आसानी से उसको इम्प्लीमेंट किया जा सके। तो यहाँ पे होता है आपका ये लेसन प्लान कंप्लीट। अब हम जानते हैं, ये मैं लिखना भूल गई थी तो मैंने यहाँ से ऐड कर लिया कि पार्ट नोट क्या होता है या पार्ट डायरी क्या होती है। तो देखिए आपको क्या होता है कि आपको प्रतिदिन कक्षा में कम से कम चार पाँच कलांशों में मतलब पीरियड में शिक्षण अधिगम क्रिया आयोजित करनी होती है। अब सीधी सी बात है, एक टीचर है तो केवल एक क्लास के लिए तो आएगा नहीं, उसको तीन चार पीरियड लेने होंगे अलग अलग तो उससे रिलेटेड जब वो प्लान बनाएगा तो मतलब काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो जाएगा। इसीलिए उस चुनौती को कम करने के लिए एक सूक्ष्म लेसन प्लान बना लेना, एक छोटा सा lesson plan बना लेना और अपने पास उस डायरी को रखना, ये कहलाता है पाठ डायरी, ठीक है। तो ये लेसन से रिलेटेड ही होता है, लेकिन अलग अलग पीरियड के लिए अलग अलग छोटे छोटे लेसन प्लान को बना लेना ही कहलाता है लेसन डायरी। अब लेसन डायरी क्या होती है, व्यक्तिगत नोट होता है, मतलब पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ये एक पर्टिकुलर टीचर का होता है। इसकी क्या विशेषता होती है, इसमें तिथि, उस, उस जो डेट है, क्लास है, जो पीरियड है, पाठ का शीर्षक है, ये सब लिखा होगा। क्या लर्निंग आउटकम निकाल रहे हैं वो लिखा होगा, कौन सी टीएलएम यूज़ कर रहे हैं वो लिखा होगा। अगर कोई विशेष स्पेशल क्रियाएं करवा रहे हैं तो जैसे मान लीजिए कहीं बाहर बाहर ले जा रहे हैं तो फिर वो भी लिखा होगा। शिक्षण और आकलन के सहजीकरण मुख्य प्रश्न, अगर आप असेसमेंट कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड जो मेन प्रश्न पूछेंगे वो भी होंगे। प्रत्येक मुख्य क्रियाकलाप हेतु आवश्यक समय, और आप टाइमली डिवाइड करोगे कि हाँ इस एक्टिविटी को इतना टाइम देना है, इस एक्टिविटी को इतना टाइम देना है, तो ये सारी चीज़ें लिखी होंगी। और ये देखिए निम्नलिखित इस तरीके से आप लिख सकते हो अपने जो नोट लेसन डायरी होगी उसमें कि डेट डालोगे और पीरियड डालोगे, क्लास डालोगे, विषय, शीर्षक, प्रस्तुत की गई चर्चित विषय वस्तु की रूपरेखा, क्या रूपरेखा है उसकी, पूर्ण हुआ या नहीं, पूर्ण ना होने, मतलब शॉर्टकट में उसको लिख देना ही कहलाता है पार्ट डायरी। आई होप आपको समझ में आया होगा। बस यहाँ पे होता है हमारा ये टॉपिक कंप्लीट, और शेयर कर दीजिएगा। So thank you.